पिछले काफी समय से कॉंग्रसी नेता राहूल गांधी जहां जहां जाते हैं वहां पर अलग-अलग अंदाज में नजर आते हैं कभी वह बाइक मेकैनिक बनते हैं कभी वह कूली बनते हैं और कल से सोशल मीडिया पर एक फोटो वाइरल हो रही है जिसमें वह कारपेंटर का काम करते हुए नजर आ रहे हैं इसके बाद अनिल्विज ने भी राहूल गांधी पर चुटकी लेते हुए कहा कि उनका राजनीती का काम तो बंद हो गया इसलिए वह नया काम ढूंड रहे हैं इसलिए राहूल गांधी कभी जाकर खेती करते हैं कभी वह बाइक मेकैनिक बनते हैं कभी कारपमेंटर बनते वह तरह तरह के काम कर रहे हैं इतना ही नहीं अनिल विज ने कहा कि अमबाला या हरियाना और हिंदुस्तान के लोगों से अपील करता हूं कि उनके पास कोई जगा हो तो राहुल कांधी को रख लो केजरीवाल ने परधान मंतरी नरेंदर मोदी पर सवाल खड़ा करते हुए कहा कि वह उनकी चांच करवा रहे हैं इसके बाद केजरीवाल अनिल विज के निशाने परा गए और अनिल विज ने कहा कि केजरीवाल पुराने इंकम टेक्स अधिकारी रहे हैं वह अच्छी तरह जानते हैं कि किस तरह क्या छुपाना है इसलिए वह बड़ी ही होशियारी के साथ काम कर रहे हैं लेकिन जो दूसरे अधिकारी हैं वह भी उनके पिताजी हैं जो जो कमी हैं वह सब निकाल लेंगे और सब के सामने रखतेंगे पंजाब में कॉंग्रेस विधाएक सुखपाल सिंख खैरा की गिरफतारी के बाद कॉंग्रेस अध्यक्ष खडगे ने कहा कि कोई उनके साथ अन्याई करेगा तो वो सहन करने वाले नहीं है जिसको लेकर अनिल विज ने कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी पर टिपनी करते हुए कहा कि यह दोनों एक ही पार्टी के कारेकरवों में एक दूसरे के गलबहियां पाते हुए दिखाए देते हैं विज ने कहा कि इनका अपस में अपना ही हिसाब किताब है जो वह निबटने में लगे हुए हैं अमबाला के खिलाडी ने एशियाई केम में गूल्ड मेडल जीता है जिसको लेकर अनिलविज ने कहा कि आज एतिहासिक दिन है अम्बाला के एक यूबक ने पहला गूल्ड मेडल जीता है और आज अम्बाला वासियों का सर गर्व से उंचा हो गया है उन्होंने खिलाडी को शुब कामना दी आज बहुत इत्यासिक दिन है आज अम्बाला जिने के नोजवान ने शूटिंग में एशियों का में पहला गूल्ड मेडल जीता है आज हर अम्बाला वासियों के दोदो फुट उपर चापगा है अज अम्बाला वासियों का सर गर्व से उंचा हो गया है अपने असपास से जुड़े ऐसे ही अपडेट्स पानी के लिए देखते रहें अंबाला ब्रेकिंग न्यूस हमें फीजबुक पर लाइक करें यूटूब पर सब्सक्राइब करें और अपने एपल और एंड्रोइड मोवाइल फोन के प्ले स्टोर से हमारी एप अंबाला ब्